नमस्कार, आज है कामाक्षी एकादशी, तो उसके लिए आपको ढेर सारी बधाइयाँ। कामाक्षी एकादशी के दिन भक्तजन प्रातःकाल उठकर ही दैनिक दिनचर्या से अपनी शुरुआत करते हैं। प्रातःकाल स्नान करके अच्छे वस्त्र पहनकर व्रत लेने का संकल्प करते हैं और भगवान विष्णु की पूजा करते हैं। इस दिन भगवान विष्णु की पूजा अर्चना वंदन करने से बहुत अधिक फल प्राप्त होता है। भगवान के चरणों की भक्ति प्रदान होती है, भगवान के रज आपको प्राप्त होती है। इस दिन तुलसी माता को जल अवश्य चढ़ाएं, उनके सामने दीपक जलाएं और भगवान से प्रार्थना करें कि हे भगवान, अपने चरणों की रज हमें प्रदान करे, हमें संतों का संग दे, हमें अच्छा सत्संग हमेशा प्राप्त होता रहे और हमारे जीवन का मार्गदर्शन हमेशा होता रहे। तो चलिए आपको आज मैं ऐसे भक्ति कथा सुनाती हूँ जिसे मैंने कई बार महापुरुषों से, संतों के मुख से सुना है। आपने भी सुना होगा शायद। तो जो मैंने सुना है वो आपको मैं सुनाती हूँ। काफ़ी वर्षों पहले की बात है, इसी कलयुग की बात है। बिरज चौरासी कोस में एक गांव आता है जिस गांव का नाम है माठ गांव। जैसे कि आप जानते हैं कि दूर दूर से सभी लोग पूर्णिमा अमावस के दिन वृंदावन जाते हैं बांके बिहारी के दर्शनों के लिए और वहाँ परिक्रमा भी करते हैं। तो ऐसे ही सभी ब्रिजवासी पहले से ही वृंदावन बिहारी के दर्शन करने जाते हैं और स्पेशली जब अमावस्या या पूर्णिमा होती है। तो माठ गांव में एक परिवार भी था, वो भी हमेशा बांके बिहारी के दर्शन करने के लिए अमावस्या पूर्णिमा को जाता था। उनके घर में एक छोटी बालिका थी, वो हमेशा अपने माता पिता को कहती, पिताजी आप बांके बिहारी के दर्शन करने जाते हो, मुझे भी ले चलो अपने साथ। तो उनके माता पिता कहते, बेटा आप अभी आप अभी बहुत छोटे हो, क्योंकि अमावस्या पूर्णिमा को बहुत भीड़ होती है, तो इतनी भीड़ में आप इधर उधर हो जाओगी, गुम जाओगी, तो जब आप बड़ी हो जाओगी तब हम आपको बांके बिहारी के दर्शनों के लिए ले जाएंगे। वो हर बार इंतज़ार करती रहती, कब मेरे माता पिता मुझे बांके बिहारी के दर्शनों के लिए मुझे ले जाएंगे। उसके मन में हमेशा ये लालसा लगी रहती थी कि मैं कब बांके बिहारी का दर्शन करूंगी, कब उन्हें देखूंगी। ऐसा करते करते वो बालिका बड़ी हो गई।
जैसे जैसे बालिका बड़ी होती गई, उसके मन में और बांके बिहारी से मिलने की इच्छा प्रबल होती गई कि नहीं, मैंने तो अभी तक बांके बिहारी को नहीं देखा, वो कैसे होंगे? क्योंकि माता पिता जब भी बांके बिहारी जी का दर्शन करके आते तो उनकी बारे में बताते कि बांके बिहारी जी ने आज ऐसी पोशाक पहनी थी, बांके बिहारी जी आज इतने सुंदर लग रहे थे। उनकी बातें करते तो उस बालिका के मन में भी बड़ी उत्सुकता होती कि मैं भी काश बांके बिहारी जी के दर्शन कर पाती। जब बालिका बड़ी हुई तो उन्होंने बालिका के विवाह के लिए वर तलाशना शुरू किया। रिश्ता वृंदावन में ही हो गया, जहाँ हमारे बांके बिहारी जी रहते हैं। अब तो वो बहुत प्रसन्न हो गई कि चलो अब मेरा ससुराल तो वृंदावन हो गया, अब तो मैं बांके बिहारी के दर्शन कर सकती हूँ। अब उसके मन में बड़ी इच्छा हुई कि कब मुझे ये बांके बिहारी जी के दर्शन कराने ले जाएँगे, मगर जो शादी के बाद के रीति रिवाज होते हैं वो तो पूरे करने होते ही हैं। घर में बस यही कार्यक्रम चलता रहा, पर उसके मन में यही विचार होता रहा कि कब मैं बांके बिहारी के दर्शन करूँगी, अब तो मेरा ससुराल भी वृंदावन हो गया है, अभी तक तो मैंने दर्शन किए नहीं, चलो अब की बार जब मैं अपने मायके से आऊँगी तब मैं इनको कहूँगी कि मुझे बांके बिहारी जी के दर्शन करने के लिए ले जाएं। कुछ दिनों बाद कन्या का पति उसे लेने आता है और वह उसे कहता है चलो वृंदावन वापस चलो, अपने घर चलो। अब वह प्रसन्न हो जाती है कि अब मुझे बांके बिहारी जी के दर्शन करने को मिलेंगे। अब मन में विचार करते हुए वह अपने पति के साथ आती है और रास्ते पर सोचती रहती है, मेरा विवाह तो वृंदावन में हुआ है और वृंदावन के तो कहना प्रमुख इष्ट देव हैं और वह चौदह पंद्रह वर्ष की आयु से ज़्यादा तो है नहीं, वो इतने ही हैं क्योंकि वो किशोर अवस्था में वह विराजते हैं, बाल रूप में भी विराजते हैं। तो मैं तो इस नाते से उनकी भाभी हुई और मैं तो भाभी हुई तो वो मेरे देवर हुए। यही विचार करते करते वो यमुना जी के पास आ जाते हैं। उन उस कन्या के पति कहते हैं कि चलो तुम थोड़ी देर इस पेड़ के नीचे बैठो, मैं यमुना जी में स्नान करके आता हूँ। वो कहती है ठीक है, तुम स्नान कराओ। आप तो जानते ही हो कि वृंदावन या आज भी प्राचीन गाँव में कन्या स्त्रियाँ घूंघट लिया करती हैं, घूंघट की प्रथा है। कन्या की नई नई शादी हुई थी तो वो भी घूंघट करके बैठी हुई थी। तो घूंघट करते हुए वो उन्हीं बांके बिहारी जी को याद कर रही थी। तभी उसने देखा कि एक बालक आया। बालक रहा होगा चौदह पंद्रह वर्ष का। उसने कहा, भाभी, ओ भाभी, जरा सुनो तो।
तो वो बहू कुछ बोली नहीं, क्योंकि शुरू शुरू में शर्म भी आती है किसी से बात करने में। तो वो कहता, भाभी ज़रा अपना चेहरा दिखाओ। तो जैसे ही उन्होंने कहा अपना चेहरा दिखाओ तो उन्होंने झट से अपना चेहरा और ढक लिया। तो वो बार बार कहते रहे, भाभी अपना चेहरा दिखाओ, भाभी अपना चेहरा दिखाओ। वो बोली तो कुछ नहीं, पर वो बार बार दुपट्टे से, साड़ी से अपना मुंह छुपाती रही। तभी उन्होंने क्या किया, आगे बढ़कर उस कन्या का घूंघट खोल दिया। जैसे ही घूंघट खोला तो वो कन्या रोने लगी, तेज तेज रोने लगी। अब रोने की आवाज़ सुनकर उसका पति बाहर आया जल से, यमुना जी से। उन्होंने बोला, क्या हुआ, तुम क्यों रोती हो? तो वो बोले, वो बोली कि आपका गांव तो बहुत बेकार है, यहाँ पे मैं बैठी हुई थी और मेरा एक बालक ने, चौदह पंद्रह वर्ष का बालक था, उसने आके मेरा घूंघट उठा दिया, ये कोई अच्छी बात तो नहीं, इसलिए मैं रो रही थी। उसके पति को बड़ा क्रोध आया, मेरी पत्नी का घूंघट किसने उठा दिया? अच्छा ठीक है, कभी तुम्हें वो दिखे तो मुझे दिखाना वो बालक को, मैं उसको अच्छे से बताऊंगा, पिटाई करूंगा उसकी। वो कहती है ठीक है। अब वो उसको चुप करा के घर ले आता है। घर आता है एक दो दिन बाद उसकी सास कहती है, बेटा जा बांके बिहारी जी के बहू को दर्शन कराओ, तुम दोनों दर्शन कराओ, क्योंकि वहाँ पे प्रथा है वृंदावन में या ब्रिज चौरासी में जब किसी का विवाह होता है तो बांके बिहारी जी के दर्शन करने अवश्य जाते हैं, उनका आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए। तो उनकी सास ने भी कहा, अब तो बहू बहुत, वो कन्या जो थी बहुत प्रसन्न हो गई कि चलो अब मैं बांके बिहारी जी का दर्शन करूँगी। ऐसा मन में विचार कर रही थी, बहुत उन्हीं के बारे में सोच रही थी, बांके बिहारी जी के बारे में। अब उनके पति क्या है, उनको लेके गए मंदिर में। अब काफ़ी वर्ष पहले की बात है, ये सत्य घटना है। तो वो पहले क्या होता था कि स्त्रियां आगे खड़ी होती थी क्योंकि वो घूंघट में होती थी, और जो पुरुष लोग होते थे वो पीछे खड़े होते थे, क्योंकि घूंघट प्रथा की वजह से भी फिर कोई रिश्ते में जेठ लगता है, ससुर लगता है, तो स्त्रियां पीछे खड़ी होंगी तो कोई पुरुष पीछे आएगा तो चेहरा ढकाने की प्रथा होती थी, इसलिए स्त्रियों को हमेशा आगे खड़ा किया जाता था और पुरुष पीछे खड़े होते थे हमेशा। तो उसके पति ने कहा, जाओ तुम आगे जाके बांके बिहारी जी के दर्शन कर लो, मैं पीछे खड़ा हूँ। अब वो जैसी आगे जाती है बांके बिहारी जी का दर्शन करने के लिए, अपना घूंघट उठाती है। घूंघट उठाते ही अपने पति को आवाज़ लगाती है, सुनो जी जल्दी आओ, जल्दी आओ, जल्दी आओ। तो उसका पति दौड़ा दौड़ा आता है, कहता क्या हुआ? कहती है देखो, बांके बिहारी जी की तरफ उंगली करते हुए, हाथ करते हुए कहती है, देखो ये तो वही लड़का है जिसने मेरा यमुना जी के किनारे घूंघट उठाया था, ये यही तो है। उसका पति जब सुनता है तो उसके चरणों में गिर जाता है, कहता है धन्य है तू, धन्य है तू और तेरी भक्ति, जिसके सामने बांके बिहारी जी स्वयं प्रकट हो गए।
तो देखा आपने भक्तों, भक्ति में कितनी शक्ति है और भाव, भगवान भाव के भूखे हैं। हमें हमेशा कुछ ना कुछ रिश्ता, चाहे भाई का, मित्र का, देवर, भाभी, किसी तरीके का रिश्ता हमें अपने बांके बिहारी से अवश्य जोड़ना चाहिए। उन्होंने उन्हें मन से अपना देवर मांगा, माना था और खुद को भाभी। तो देखो वो उन्हीं रूप में उनको दर्शन दिया है, दर्शन दिया उन्होंने और उनके मन में जो भाव चलता रहा उस कन्या के, उन्होंने उस भाव को पूरा किया। तो भाव भगवान ये नहीं कहता मुझे फल फूल कुछ चढ़ाओ, हमारा भाव अगर पवित्र है, हमारे विचार अगर शुद्ध हैं, तो परमात्मा अवश्य हम पर कृपा करते हैं और अवश्य हमें दर्शन देते हैं। बोलो वृंदावन बांके बिहारी लाल की जय, श्री राधा रानी की जय। ये जो कथा है ये सत्य घटना है, इसलिए मैं ये कहना चाहती हूँ कि भगवान पर अटूट विश्वास रखो, श्रद्धा रखो और उनके चरणों में हमेशा नतमस्तक रहो। आज के लिए इतना ही। अगर आपको मेरे विचार पसंद आए हों तो कृपया करके चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरा हौसला बढ़े और मैं इसी तरीके से संतों के मुख से सुन सुन के कथा आपको सुनाती रहूँ। धन्यवाद।